जय हिंद। आज हम बात करेंगे CAPF HCM और एसआई स्टेनो एलडीसी एग्जामिनेशन जो विभागीय परीक्षा होती है उसके बारे में। अब जो एलडीसी का एग्जामिनेशन आएगा, क्या वो CAPF के तहत आएगा? सब अलग अलग विभाग का जो विभागीय परीक्षा होती है CAPF कराएगा या अलग विभाग कराएगा अपना अपना जो है। तो इसमें जो पोस्ट क्रिएट की जाएगी नई पोस्ट एलडीसी के लिए, जो सभी विभाग के लिए अलग अलग मैं विभाग का अलग अलग पोस्ट इस वीडियो में बताता हूं। उसके बाद ये भी बताऊंगा कि ये परीक्षा CAPF के तहत होगी या अपना अपना विभाग अलग से कराएगा जो विभागीय परीक्षा होती है। तो सबसे पहले हम इसमें बता देते हैं जो फोर्स वाइज वैकेंसी कितनी कितनी आ सकती है। हम आपको सबसे पहले बताते हैं एएसआई स्टेनो का। एएसआई स्टेनो बीएसएफ में तीन से चार पोस्ट स्टेनो के लिए आ सकती है एलडीसी के थ्रू। वहीं पे सीआरपीएफ में मेल और फीमेल के लिए जो स्टेनो की आएगी एलडीसी के तहत, वो भी पाँच से सात पोस्ट होगी। और आईटीबीपी में कम से कम बारह से तेरह पोस्ट और CISF में सबसे ज़्यादा होगी, लगभग तीस पोस्ट आ सकती है एएसआई स्टेनो के लिए। अब हम एससीएम की यहाँ बात करते हैं। एससीएम के लिए कितने पोस्ट आएंगे अलग अलग विभाग के जो हैं। बीएसएफ के लिए लगभग पचपन से साठ पोस्ट आ सकती है एलडीसी के तहत। और अब सीआरपीएफ में सीआरपीएफ में पिछली बार 224 पोस्ट आई थी, इस बार कम होगी, लगभग 50 से 55 60 तक जा सकती है। और वहीं पे आईटीबीपी में कम से कम 30-32 पोस्ट होगी और CISF में सबसे ज़्यादा लगभग 100 पोस्ट होगी एलडीसी के तहत, जो एलडीसी एग्जामिनेशन होगा, विभागीय परीक्षा होगी उसके तहत। अब यहाँ पे जो एलडीसी वाला एग्जाम होगा CAPF, HCM और एसआई स्टेनो का, एलडीसी के तहत एग्जाम होगा, ये CAPF के तहत नहीं होगा। इसका जो एग्जामिनेशन होगा, जो परीक्षा होगी, जो भर्ती कराई जाएगी, ये अपना अपना कंसर्न विभाग कराएगा। सीआरपीएफ का विभागीय परीक्षा सीआरपीएफ कराएगी, बीएसएफ का बीएसएफ कराएगी, CISF का CISF कराएगी, आईटीबीपी की आईटीबीपी कराएगी। यहाँ पे CAPF के तहत एलडीसी एग्जामिनेशन नहीं होगा, इन फ्यूचर में CAPF के तहत हो सकता है। और इसकी जो वैकेंसी है, वैकेंसी आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा, एक से डेढ़ महीने में देखने को मिल जाएगी। सभी विभाग अपने अपने तैयारी में लगे हैं। और जो आपको वैकेंसी का आंकड़ा बताया हूं, ये वैकेंसी का आंकड़ा ऐसे होता है, जो टोटल वैकेंसी होती है, कंप्लीट वैकेंसी होती है, उसका सत्रह परसेंट एलडीसी को जाता है। उसके तहत आपको बताया गया है, इसके तहत आप लोग के एलडीसी एग्जामिनेशन होंगे और भर्ती भी कराई जाएगी। और ये मजेदार पोस्ट होगी, इसमें इंक्रीज भी हो सकती है, डिक्रीज भी हो सकती है। डिक्रीज तो जल्दी नहीं होता है, इंक्रीज ही होता है। तो आप लोग तैयारी में अपने लगे रहें। और जो इसका प्रोसेस होगा, प्रोसेस सेम जैसे ओपन का होगा, पीटी, पीएसटी और examination, typing test, medical test और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद ज्वाइनिंग, सेम प्रोसेस होगा, कंप्लीटली वैसे ही होगा। जो आपका सिलेबस होगा वो उसमें भी पांच सब्जेक्ट होंगे, जैसा कि अभी लेटेस्ट कंप्यूटर जोड़ दिया गया है। अन्य विभाग में कंप्यूटर पहले हुआ करते थे, जैसे बीएसएफ में, सीआरपीएफ में नहीं हुआ करता था, लेकिन अभी CAPF के तहत कराया गया है ओपन की वैकेंसी, तो अभी सभी में कॉमन कर दिया गया है जो आपका सिलेबस है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, जय।